कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि यानी 2 नवंबर शनिवार को गोवर्धन पूजा का पर्व मनाया गया। गोवर्धन पूजा को अन्नकूट के नाम से भी जाना जाता है। गोवर्धन पूजा का संबंध द्वापर युग से है। यह पर्व भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। प्रकृति और मानव के बीच संबंध का यह पर्व है गोवर्धन पूजा।
गोवर्धन पूजा का पर्व दीपावली के दूसरे दिन मनाया जाता है, लेकिन इस बार अमावस्या तिथि दो दिन होने की वजह से गोवर्धन पूजा 2 नवंबर को रही। गोवर्धन पूजा के मौके पर घरों में अन्नकूट का भोग लगाया जाता है। गोवर्धन पूजा के अवसर पर बेटमा नगर की बालाजी मंदिर स्थित श्री राम जानकी गौशाला द्वारा नगर में विशाल गो यात्रा निकाली गई, जो गौशाला से शुरू होकर अंबेडकर चौराहा, सोसाइटी रोड सहित विभिन्न मार्गों से होते हुए पुनः गौशाला पहुंची। यात्रा में गौ माता विशेष रूप से श्रृंगारित होकर कतारबद्ध चल रही थी। 600 से अधिक गोवंश की सेवा कर रही गौशाला स्थापना के 24वें वर्ष निकल रही इस गो यात्रा का नगर में कई स्थानों पर पुष्प वर्षा कर स्वागत किया गया। पांच दिन के दीपावली महापर्व के चौथे दिन गोवर्धन की पूजा अर्चना की जाती है और हर वर्ष कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को गोवर्धन पूजा करने का विधान है। गोवर्धन पूजन के दिन घरों में गोबर से गोवर्धन महाराज की प्रतिमा बनाई जाती है और पूरे परिवार के साथ शुभ मुहूर्त में पूजन किया जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान कृष्ण ने देवराज इंद्र का घमंड चूर किया था और अपनी कनिष्ठा उंगली पर गोवर्धन पर्वत उठाकर ब्रजवासियों की रक्षा की थी। बेटमा इंदौर से राजेन्द्र सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
आज दिवाली का दूसरा दिन है और दिवाली के दूसरे दिन नगर में एक परंपरा, बेटमा नगर में एक परंपरा है। यहाँ की प्रसिद्ध श्री राम जानकी गौशाला सेवा समिति के तत्वाधान में हर वर्ष बेटमा की जो गौशाला में करीब 600 से प्लस गायें हैं, उनका जो पालन पोषण किया जाता है। तो आज उनका नगर भ्रमण कराया जाता है और सभी नगर के वासियों को इन गौ माताओं का दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त होता है। हमारे बीच आप देख सकते हैं कि सामने गायें दिख रही है और इस गौशाला के संचालक सुरेश जत्था वो हमारे बीच है। हम उनसे चर्चा करेंगे और जानना चाहेंगे इस गौशाला गौशाला जो सेवा समिति है कितने वर्षों से आयोजन कर रहा है और क्या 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 इसकी प्रक्रिया है, क्या क्या इसमें सुविधाएं जनता को यहाँ से आपकी गौ सेवा के माध्यम से या गौशाला के माध्यम से मिल रही है, बताएंगे जरा।
जय श्री राम, जय गौ माता की। यह श्री राम जानकी गौशाला सन 2000 में जिसकी स्थापना हुई थी एक गौ माता और एक रुपये से यह गौशाला प्रारंभ की गई थी। एक गौ माता जो यहाँ से कट्टू के लिए बिकी थी, उस गौ माता को पकड़कर उसकी सेवा का लक्ष्य लिया और बालाजी महाराज के आशीर्वाद से सन 2000 से आज 24 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं गौशाला को। और अभी वर्तमान में गौशाला श्री राम जानकी गौशाला चार गौशाला संचालित की जा रही है और चार गौशाला में 600 गौ माता की सेवा जनता के आशीर्वाद से, जनता के विश्वास पे, सहयोग से यह सेवा निरंतर चल रही है।
गौशाला हर वर्ष ये आयोजन करती है गौशाला यात्रा, जो गो यात्रा का, तो इसका रूट क्या रहता है और जनता का इसमें किस तरीके से सहयोग मिलता है, जनता का क्या योगदान रहता है, थोड़ा बताएंगे?
गौशाला की यह सोच है कि वर्ष में एक बार जो गौ माता का विशेष पर्व रहता है, पड़वा का दिन, उस दिन गौ माता के चरण पूरे नगर में, पूरे नगर में गली गली में गौ माता के चरण पड़े, इससे पूरे नगर की पवित्रता होती है और जो भी नगर में अव्यवस्था होने वाली है उसका निरा-, निराकरण गौ माता पहले से ही कर देती है उसकी नगर की परिक्रमा करके। और अभी 24 साल इस यात्रा को भी हो चुके हैं।
श्री राम जानकी गौशाला सेवा समिति के बारे में सुना है कि अभी कुछ उन्होंने गो एम्बुलेंस वगैरह भी शुरुआत की है, तो उसकी थोड़ी सी जानकारी देंगे, क्या है वो, किस तरीके की सुविधाएं देती है?
अभी तक हम लोगों ने देखा है कि जो गौ माता जिसका, जिसको छोड़ देते हैं रोड पे, गौ माता तो आवारा नहीं रहती, आवारा लोग रहते हैं जो गौ माता को छोड़ देते हैं रोड पे। ऐसी गौ माता का रोड पे वाहनों द्वारा एक्सीडेंट हो जाता है, कोई बीमार हो जाती है, एक्सीडेंट हो जाता है, उसको कोई देखने वाला नहीं रहता है। इस स्थिति को देखते हुए श्री राम जानकी गौशाला ने एक लक्ष्य रखा है कि जो भी गौ माता जिसका जो मालिक नहीं है और एक्सीडेंट रोड पे हो चुका है, उसकी खबर आएगी तो अपन गौशाला में एक हमारे गिरधारी सेठ जी जिन्होंने गो, गो एम्बुलेंस गौशाला में दान करी है, उस गो एम्बुलेंस से 50-100 किलोमीटर तक से हम गायें एक्सीडेंट वाली गौशाला में लाते हैं। और एक डॉक्टर भी हमारे यहाँ गौशाला में फिक्स है जो डेली गौ माता की सेवा के लिए आते हैं और उसका जितना भी हमसे बनता है उसका उपचार करके उसको स्वस्थ करने की कोशिश करते हैं।
जी, धन्यवाद। तो ये थे हमारे बीच श्री राम जानकी गौशाला सेवा समिति के संचालनकर्ता श्री सुरेश जी जत्थाप। इनके द्वारा जो जानकारी दी गई बहुत अच्छी जानकारी है। अ, सभी दर्शकों से भी निवेदन है कि वो भी अ, अपने क्षेत्र में जो भी इस तरीके से गाय दिखे उनकी सेवा करें। sw24news के लिए राजेन्द्र सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
नंबर भी बता दें।
कौन सा?
पड़वा पर्व के उपलक्ष्य में हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी गौ माता की शोभा यात्रा पूरे बेटमा नगर में गौशाला परिसर से प्रारंभ हुई। सागौर रोड, अंबेडकर चौराहा, सोसाइटी रोड, पूरा बाजार, गवली मोहल्ला, कुशवा मोहल्ला होते हुए रावला, तमोली मोहल्ला होते हुए आवास कॉलोनी से पुनः अपनी गौशाला की ओर आई और यह यात्रा को 24 वर्ष हो चुके हैं और आप जनता के सहयोग से यह गौशाला चल रही है। चार गौशाला संचालित की जा रही है श्री राम जानकी गौ सेवा धाम के माध्यम से और 600 गौ माता की सेवा की जा रही है और आप सभी का स्नेह प्रेम इसी प्रकार बना रहे और ऐसे ही गौ माता की सेवा जीवन पर्यंत करते रहें, ऐसा आपका आशीर्वाद, जनता जनार्दन का आशीर्वाद और जन सहयोग की अपेक्षा है। जय श्री राम, जय गौ माता की।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।